नमस्कार स्टूडेंट्स, मैं Dr. Kiran Singh मनोविज्ञान की आज की कक्षा में आपका स्वागत और हार्दिक अभिनंदन करती हूँ। अ, अभी हमने पिछले अपनी तीन कक्षाओं में मनोविज्ञान का जो एक मौलिक स्तर है, अर्थात मनोविज्ञान कहाँ से आया, किन-किन लोगों ने अपने प्रतिपादन उससे, अ, अ, मनोविज्ञान से संबंधित अपने प्रतिपादन दिए, किन-किन लोगों ने मनोविज्ञान को क्या कहा, क्या माना इत्यादि चीज़ों को हमने पढ़ा है। अब जो हमने पढ़ा है उसी विषय वस्तु से रिलेटेड आज हम लोग कुछ प्रश्नों को यहाँ पे करने की कोशिश करेंगे। ये जो प्रश्न हैं, जितने भी प्रश्न मैं आपको अभी करवाऊंगी, यदि देखा जाए तो ये बिल्कुल मौलिक प्रश्न हैं जो किसी भी परीक्षा के अंदर, जिस भी परीक्षा में मनोविज्ञान, चाहे वो बाल मनोविज्ञान के रूप में आए, चाहे वो शिक्षा मनोविज्ञान के रूप में आए, मनोविज्ञान क्या है, कहाँ से आया और इसको लोग क्या मानते हैं, इस अवध-, अवधारणा पर ये प्रश्न जो है आपके बनते हैं और परीक्षाओं में पूछे जाते हैं। तो आइए हम लोग अपना जो एक जो करिकुलम है जो हमने अभी प्रारंभ किया है पढ़ने का, उसमें उस श्रृंखला में अगर मैं बात करूं तो ये हमारा पहला जो है वो प्रश्न श्रृंखला का पहला भाग है। ये क्वेश्चन आंसर प्र-, प्रश्न पत्र संख्या आप इसको वन मानिए। फर्स्ट नंबर के पेपर पे आज हम लोग चलते हैं और देखते हैं जितने भी प्रश्न आज हमसे सॉल्व हो सकेंगे, हम कोशिश करेंगे हम उतने प्रश्न आपको सॉल्व करा पाएं। चलिए हम बढ़ते हैं आगे और सबसे पहले हम लेते हैं पहला प्रश्न हमारा, जिसमें प्रश्न पूछा गया है विभिन्न दार्शनिकों तथा मनोवैज्ञानिकों को के द्वारा होगा, यहाँ पे करेक्शन कर लीजिएगा आप लोग। विभिन्न दार्शनिकों तथा मनोवैज्ञानिकों के द्वारा सर्वप्रथम मनोविज्ञान को किसका विज्ञान कहा गया। आइए हम इनके ऑप्शंस पे चलते हैं। अपने पास ए ऑप्शन आ रहा है मन का, बी ऑप्शन है हमारे पास आत्मा का, सी ऑप्शन आ रहा है चेतना का और डी ऑप्शन आ रहा है इनमें से सभी का। अर्थात विभिन्न दार्शनिकों, जितने भी दार्शनिक हमारे यहाँ हुए हैं और जितने भी मनोवैज्ञानिकों को हम मूल रूप से पढ़ रहे हैं, उन सभी के द्वारा मनोविज्ञान को सर्वप्रथम किसका विज्ञान कहा गया। हम एक-एक ऑप्शंस पे आते हैं। मन की अगर मैं बात करूं तो मन और मस्तिष्क कहा गया जो हमारा था। अगर मैं अपने खुद की क्लास की बात करूं, जो मैंने क्लास आप लोगों की ली है, उसमें हमने द्वितीय अवस्था में मन और मस्तिष्क को रखा था, तो ये ऑप्शन हमारा करेक्ट नहीं होगा। Then तीसरे ऑप्शन पे आते हैं हम चेतना। चेतना जो है हमारे थर्ड ऑप्शन पे था, इस वजह से ये ऑप्शन भी करेक्ट नहीं होगा। तो हमारा करेक्ट आंसर क्या होगा? आत्मा का विज्ञान। यानी कि अगर हम आंसर के अंदर जाएं तो विभिन्न दार्शनिकों तथा मनोवैज्ञानिकों के द्वारा सर्वप्रथम मनोविज्ञान को आत्मा का विज्ञान कहा गया। क्यों कहा गया? अगर मैं बात करूं, जैसे प्राचीनतम समय की बात करूं या आत्मा का विज्ञान कहने वाले दार्शनिकों की बात करूं, उनमें सर्वप्रथम हमारे पास जो दार्शनिक आते हैं वे दो दार्शनिक बहुत ही महत्वपूर्ण हैं, प्लेटो एवं अरस्तु। ठीक है, प्लेटो और अरस्तु, इन्होंने प्राचीनतम समय में मनोविज्ञान का जो है एक रूप प्रतिपादित किया और उस रूप को मानसिक दर्शन या आत्मा का दर्शन भी कहीं-कहीं पे कहा जाता है। किसी-किसी परीक्षा में ये प्रश्न पूछा गया है कि प्राचीनतम समय में मनोविज्ञान का रूप या आत्मायिक रूप जो है प्रस्तुत करने वाले प्लेटो और अरस्तु ने मनोविज्ञान का कौन सा रूप प्रस्तुत किया है, तो उसके ऑप्शन में आता है मानसिक दर्शन या आत्मा का दर्शन। ए ऑप्शन आपका मानसिक दर्शन आ जाता है, कई बार बी ऑप्शन आत्मा का दर्शन आ जाता है, सी दोनों आ जाता है, या डिफरेंट डिफरेंट तरीके से ऑप्शंस आपके दिए होते हैं। तो आपको ध्यान रखना है कि ये जो आत्मा का विज्ञान कहा गया था, इसको मानसिक दर्शन या आत्मा का दर्शन प्रस्तुत करने वाले हमारे दो मनोवैज्ञानिक थे, प्लेटो और अरस्तु। इन्हीं का नाम हमारे पास आता है। चलिए द्वितीय नंबर के क्वेश्चन पे चलते हैं। सेकेंड नंबर क्वेश्चन हमारा, आधुनिकतम समय में मनोविज्ञान को किसका विज्ञान माना जाता है? जो अभी प्रेजेंट सिचुएशंस में जो हमारी Psychology है उसको हम कौन से साइंस के रूप में जानते हैं? तो हमारे पास ऑप्शंस आते हैं व्यवहार का, दूसरा ऑप्शन आता है अनुभूतियों का, तीसरा ऑप्शन आता है मानसिक प्रक्रियाओं का, और चौथा ऑप्शन आता है इनमें से किसी का नहीं। चलिए हम पहले ऑप्शन पे आते हैं। पहला ऑप्शन है व्यवहार का। जैसा कि आप सभी जानते हैं कि 20वीं शताब्दी के पश्चात आधुनिकतम समय में जो हमारा मनोविज्ञान चल रहा है, अगर हम केवल और केवल विभिन्न प्रकार के मनोवैज्ञानिकों को भी पढ़ें या उनके प्रतिपादनों को पढ़ें या उनके कथनों को पढ़ें, तो हम देखेंगे कि आधुनिकतम समय में अभी तक जो 20वीं शती के प्रारंभ से लेकर के अभी जो हमारा मनोविज्ञान चल रहा है वो क्या है? व्यवहार का ही ज्ञान है। तो इसमें आगे के ऑप्शंस में हमें जाने की जरूरत ही नहीं पड़ेगी। ए ऑप्शन हमारा क्या होता है? करेक्ट होता है। और अगर हम लोग आधुनिकतम समय में मनोविज्ञान को अगर व्यवहार का ज्ञान मानते हैं। तो इस प्रश्न से रिलेटेड एक और प्रश्न हम लोग निकाल सकते हैं कि व्यवहार का विज्ञान मानने वाले सर्वप्रथम मनोवैज्ञानिक कौन है, या व्यवहार का विज्ञान आ, मतलब किसने जो है मनोविज्ञान को व्यवहार का विज्ञान कहा, या मनोविज्ञान को व्यवहारवाद से जोड़ने वाले कौन हैं, या प्रश्न ये भी आता है कि व्यवहारवाद के पिता कौन हैं। तो इनमें चूंकि व्यवहारवादी हमने बहुत सारे जो है वो मनोवैज्ञानिकों को देखा था जो 20वीं शताब्दी के पश्चात के हैं, उसमें एक नाम आता है वॉटसन। वॉटसन को व्यवहारवाद का पिता कहा जाता है। तो हमारे ये प्रश्नों से ही प्रश्न बार-बार आपके निकलते हैं। तो अगर कॉन्सेप्ट आपका क्लियर है और आप एक-एक ऑप्शन को भी बारीकी से देखते हैं, उनको भी समझने का प्रयास करते हैं, तो प्रश्नों से ही प्रश्न आप बहुत अच्छे तरीके से निकाल सकते हैं, उनके ऑप्शंस को भी आप अच्छे से तैयार कर सकते हैं। चलिए हम तीसरे नंबर के प्रश्न पे आते हैं। तीसरा प्रश्न है हमारा, वर्तमान शिक्षा प्रणाली में शिक्षा के अंतर्गत मनोविज्ञान का अध्ययन किस तथ्य से संबंधित है? वर्तमान शिक्षा प्रणाली में यानी कि जो अभी प्रेजेंट एजुकेशन सिस्टम है उसमें शिक्षा का के अंतर्गत मनोविज्ञान का अध्ययन किस तथ्य से संबंधित है? आइए हम देखते हैं इनके ऑप्शंस क्या हैं। सबसे पहला ऑप्शन आता है चेतना से संबंधित, दूसरा आता है मानव व्यवहार से संबंधित, तीसरा ऑप्शन आता है मस्तिष्क से संबंधित और चौथा ऑप्शन आता है हमारे पास आत्मा से संबंधित। अभी अभी हमने पिछले प्रश्न में ही पढ़ा था कि मनोविज्ञान के अंतर्गत अभी हम वर्तमान की अगर बात करें तो वर्तमान में मनोविज्ञान हमारा व्यवहार का विज्ञान या व्यवहार से संबंधित होता है। तो इस प्रश्न में भी अगर हम जाएं, यहाँ पे भी वर्तमान शिक्षा प्रणाली की बात हो रही है जिसके अंतर्गत मनोविज्ञान का अध्ययन पूछा जा रहा है, तो इसका ऑप्शन बी करेक्ट होगा, मानव व्यवहार से ये संबंधित है। चलिए चौथे नंबर प्रश्न पे आते हैं। चौथा नंबर प्रश्न है, मनोविज्ञान की उत्पत्ति किस विषय या अध्ययन के किस शास्त्र से हुई है? जो हमारा मनोविज्ञान विषय है ये हमारे किस संकाय से या किस सब्जेक्ट से या किस शास्त्र से लिया गया है? इनके ऑप्शंस देखते हैं हम। पहला है दर्शन शास्त्र, दूसरा है मानव शास्त्र, तीसरा ऑप्शन है हमारे पास आध्यात्मिक शास्त्र और चौथा है जीव शास्त्र। चलिए इनका अवलोकन करते हैं हम। सबसे पहले हम लास्ट से चलते हैं, जीव शास्त्र। जीव शास्त्र की अगर मैं बात करूं तो इस विषय के अंतर्गत जीवों के बारे में जो है वो बताया जाता है, जीवों के बारे में अध्ययन किया जाता है। उसके बाद अगर मैं ऑप्शन पे चलूं आध्यात्मिक शास्त्र, तो इस विषय के अंतर्गत हम लोग जो है आध्यात्म के बारे में पढ़ते हैं और बहुत ही कीन विचारों को और अपने आ, प्रक्रियाओं को जो है, प्रतिक्रियाओं को जो है वो व्यक्त करने का प्रयास करते हैं। हम उसकी बात चलते हैं मानव शास्त्र। इसमें ह्यूमन नेचर यानी कि मानव के बारे में पूरी की पूरी जानकारी आपको मिलती है। और हमारा पहला और अभी जो हम श्रृंखला ले रहे थे उसका लास्ट अगर चलें तो दर्शन शास्त्र। दर्शन शास्त्र ऐसा विषय या ऐसा शास्त्र है जिसने मनोविज्ञान को मनोविज्ञान को हमारे पास पनपाया और हमारे पास लेकर के आए। तो इसलिए कई बार ऐसे होता है, प्रश्न जो है वो आता है कि मनोविज्ञान आ, किस विषय की शाखा है, तो मनोविज्ञान हमारे दर्शन शास्त्र की शाखा है। कई बार प्रश्न ये भी देखा गया है या वन लाइनर अगर देखा जाए तो मनोविज्ञान अगर हम देखें तो मनोविज्ञान की जननी के रूप में दर्शन शास्त्र को माना जाता है, क्योंकि दर्शन से ही हमारे पास मनोविज्ञान आया हुआ है। तो फिलॉसफी से अगर हम लोग देखें तो Psychology में हम कन्वर्ट हुए हैं। विभिन्न प्रकार के जो दार्शनिक हैं उन दार्शनिकों ने अपने विचारों को रखा है, उन विचारों के ऊपर हमारा मनोविज्ञान चला है एक विषय के रूप में। अगर हम लोग देखें तो दर्शन शास्त्र के अंदर पहले मनोविज्ञान एक शाखा के रूप में था, लेकिन वहां से निकल करके एक विषय के रूप में आज हमारे पास है। तो यह प्रश्न मनोविज्ञान की उत्पत्ति किस विषय या किस अध्ययन के किस शास्त्र से हुई है, तो वह हमारा आंसर क्या होगा, दर्शन शास्त्र। चलिए अगले प्रश्न पर आते हैं। Psychology शब्द की उत्पत्ति किस भाषा से हुई है? Psychology शब्द की उत्पत्ति किस भाषा से हुई है? ऑप्शन में आते हैं अंग्रेजी, रूसी, स्पेनिश और लैटिन। अगर मैं अंग्रेजी की बात बात करूं तो Psychology जो है वो जो अभी आपके सामने डिस्प्ले हो रहा है, Psychology मनोविज्ञान शब्द का इंग्लिश वर्जन है, ठीक है। अब ये इंग्लिश वर्जन है तो ये अंग्रेजी भाषा तो यहाँ हो नहीं सकती, रूसी है नहीं, स्पेनिश भी नहीं है। हमने बहुत सारी जगहों में ये पढ़ा है और ये देखा है कि Psychology अगर हम इसको तोड़ें, साइक प्लस लोगस, तो अगर हम इनको तोड़ के पढ़ने की कोशिश करें तो वहां पे हमारा लैटिन शब्द जो है वो साइक के लिए प्रयोग में लिया गया और जो लोगस है वो हमारा यूनानी जो है वो भाषा से वहां से आता है। तो अगर हम लोग इसका आंसर लेने की कोशिश करें, ये बिल्कुल बेसिक चीज़ है, सभी किताबों में आपको मिल जाएगा। Psychology शब्द की उत्पत्ति हमारी किस भाषा से हुई है? लैटिन भाषा से हुई है। आइए प्रश्न नंबर छह पर चलते हैं हम। प्रश्न नंबर छह, मनोविज्ञान व्यवहारों का विशुद्ध विज्ञान है, यह कथन किस मनोवैज्ञानिक का है? तो हमने जो है अपने जितने भी मनोवैज्ञानिक हैं, जो 20वीं शताब्दी के पश्चात से लेकर के अब तक हैं, उनकी जब अवधारणाओं पे हम जाते हैं तो उन्होंने जो है मनोविज्ञान को व्यवहार का विज्ञान कहा है। और व्यवहार का विज्ञान मानने वाले हम हमारे कोर्स में अगर बात करें तो हम बिल्कुल सीधा-सीधा जो है व्यवहार का विज्ञान मानने वाले कुछ मनोवैज्ञानिकों को जानते हैं। आइए देखते हैं उनमें से इनमें से कौन वो मनोवैज्ञानिक हैं। जेम्स ब्रेवर, वॉटसन, स्किनर और वुडवर्थ। अगर मैं इन चारों की बात करूं और चारों की अगर मैं तुलना करूं कि किसने क्या किया, किसने क्या किया, तो बिहेवियर के ऊपर सभी ने जो है अपनी अपनी थ्योरीज दी हैं, लेकिन विशुद्ध विज्ञान, व्यवहारों का विशुद्ध विज्ञान मानने वाले मनोवैज्ञानिक कौन हैं? वॉटसन हैं। ठीक है, सातवें नंबर प्रश्न पे हम आते हैं। Psychology शब्द में साइको से तात्पर्य है, क्या तात्पर्य है? ऑप्शन देखते हैं, मन है, व्यवहार है, सॉरी मन है, आत्मा है, व्यवहार है या चेतना है। Psychology शब्द के अंदर जो साइक जो एक वर्ड आता है हमारे पास लैटिन का साइको, ये इस इसका तात्पर्य क्या है? तो अगर हम लोग जाते हैं, अगर हम अपने जो है वो पुराने साइकोलॉजिस्ट की अगर हम लोग बात पढ़ें या उनको जानने का प्रयास करें, तो प्राचीनतम समय में चूंकि मनोविज्ञान को क्या कहा गया था, आत्मा का विज्ञान कहा गया था। और जब हम Psychology को तोड़ने का प्रयास करते हैं तो साइक प्लस लोगस यानी कि आत्मा का विज्ञान, तो यह शब्द हमारी कहाँ से आई है? आत्मा से आई हुई है। अगर मैं इस प्रश्न से एक प्रश्न निकालने की कोशिश करूं, मेरे सामने एक तथ्य और आता है। रुडोल्फ गोइकिल जो है उनके द्वारा सन 1590 में मनोविज्ञान को आत्मा का विज्ञान, मनोविज्ञान को आत्मा का विज्ञान, देखिए माना गया था और कहा गया था, इनमें बहुत फर्क होता है। मानने वाले जो हमारे मनोवैज्ञानिक हैं, अगर हम उनको पढ़ते हैं तो प्लेटो, अरस्तु और रेने को पढ़ने की कोशिश करते हैं, लेकिन किसके द्वारा कहा गया था, कहा गया था मतलब यहाँ पे फैक्ट वाली बात आती है, तो रुडोल्फ गोइकिल ने 1590 में मनोविज्ञान को क्या कहा था? आत्मा का विज्ञान कहा था। आठवें नंबर प्रश्न पे आते हैं। मनोविज्ञान को व्यवहार का विज्ञान बताने वाले सर्वप्रथम मनोवैज्ञानिक कौन हैं? इसका ऑप्शन तो बहुत ही इजी है, हमारे पास चार ऑप्शंस है, प्लेटो, विलियम जेम्स, वॉटसन और अरस्तु। तो प्लेटो और अरस्तु को तो हम वैसे ही निकाल दें क्योंकि ये तो हमारे प्रथम अवस्था वाले हैं जिन्होंने आत्मा कहा था, है ना, व्यवहार तो कहा ही नहीं था मनोविज्ञान को, इन्होंने मनोविज्ञान को आत्मा कहा था। देन विलियम जेम्स की बात करूं तो इन्होंने भी जो है वो हालांकि व्यवहारवादी ये थे, सॉरी, इन्होंने जो है वो चेतना का विज्ञान कहा था। हम वॉटसन पे आते हैं तो वॉटसन ने जो है मनोविज्ञान को व्यवहार का विज्ञान कहा था। मनोविज्ञान में अगर हम लोग पढ़ेंगे और अगर हम लोग वॉटसन को पढ़ने का प्रयास करें तो वॉटसन का एक कथन ही था, मनोविज्ञान व्यवहार का निश्चित विज्ञान है। ये आपको कथन याद हो जाना चाहिए। अगर ये कथन याद है तो आप इस प्रश्न को बहुत अच्छे तरीके से कर पाएंगे। मनोविज्ञान व्यवहार का निश्चित विज्ञान है। जब इस कथन पे हम आते हैं और हमारे प्रश्न को देखते हैं कि मनोविज्ञान को व्यवहार का विज्ञान बताने वाले सर्वप्रथम मनोवैज्ञानिक हमारे पास कौन आते हैं? वॉटसन आते हैं। चलिए अगला प्रश्न है हमारे पास, निम्नलिखित मनोवैज्ञानिकों में से किस मनोवैज्ञानिक या दार्शनिक ने रोल ऑफ नेचर यानी कि प्रकृति की अवधारणा को मनोविज्ञान में सम्मिलित किया? ठीक है, यानी कि प्रकृति को किसने जो है वो अपने उसमें दर्शन में शामिल किया। हमारे सामने कुछ मनोवैज्ञानिकों के नाम है जेम्स सल्ली, अरस्तु, विलियम वुंट और रेने डेकार्ट। अगर हम जेम्स सल्ली की बात करें तो जेम्स सल्ली हमारे चेतनावादी हो जाते हैं। William Wundt, Rene Descartes, Rene Descartes की अगर हम बात करें तो ये हमारे आत्मा का विज्ञान मानने वाले जो है वो मनोवैज्ञानिक माने जाते हैं। लेकिन इन्होंने जो अपने अध्ययन प्रस्तुत किए उस अध्ययन में ये बताया गया कि किसी भी व्यक्ति के पास अगर हम उसको जानने का प्रयास करें तो उसको हम उसकी बुद्धि से जोड़ते हैं। जबकि अरस्तु की अगर हम बात करें तो प्लेटो और अरस्तु ये दो दार्शनिक ऐसे हमारे सामने रहे हुए हैं जिन्होंने रोल ऑफ नेचर को अपने कथनों में या अपने विचारों में जो है वो शामिल किया गया है। तो करेक्ट आंसर होंगे अरस्तु। अगले प्रश्न पे आते हैं। दसवां नंबर का प्रश्न है, व्यक्तित्व से संबंधित गुणों का सर्वप्रथम विश्लेषण किस मनोवैज्ञानिक के द्वारा किया गया? ठीक है, व्यक्तित्व से संबंधित अगर हम लोग गुण जो है सर्वप्रथम उसके विश्लेषण करने की बात करें कि पर्सनालिटी को लेकर के किसने जो है अपने वक्तव्य कहे या अपने दर्शन को प्रस्तुत किया। हमारे सामने कुछ मनोवैज्ञानिक हैं, गिलफर्ड, वुडवर्थ, अल्पोर्ट और कैटल। इन अगर हम चारों में आते हैं तो हमारे चारों में आने के पश्चात हम सभी को अगर देखते हैं तो इनमें हमारे ऑप्शंस में जो है ऑलपोर्ट ऑप्शन करेक्ट होता है, क्योंकि ऑलपोर्ट ऐसे मनोवैज्ञानिक थे जिन्होंने व्यक्तित्व पर सर्वप्रथम अध्ययन किया था। देखिए, प्रश्न आपका ये भी बन सकता है कि व्यक्तित्व पर अध्ययन करने वाले सर्वप्रथम मनोवैज्ञानिक कौन हैं। ठीक है, तो अभी व्यक्तित्व से संबंधित गुणों का सर्वप्रथम विश्लेषण हमारे पास किसने किया था या हम किसको पढ़ते हैं? आलपोर्ट को पढ़ते हैं। इन्होंने आलपोर्ट्स थ्योरी ऑफ पर्सनालिटी ठीक है, इन्होंने क्या किया था आलपोर्ट ने? आलपोर्ट थ्योरी ऑफ पर्सनालिटी का प्रतिपादन किया था। देखिए एक प्रश्न और बन जाता है कि ऑलपोर्ट द्वारा रचित थ्योरी कौन सी है या ऑलपोर्ट थ्योरी ऑफ पर्सनालिटी किसके द्वारा दी गई है, उसमें बहुत सारे नाम आएंगे, उनमें आपको ये जोड़ना है। उन्होंने बहुत सारे गुणों को देखा था, बहुत सारे गुणों को जोड़ा था, उनका विश्लेषण किया था। गुण कौन से? व्यक्तित्व के जो गुण हैं, उन गुणों में क्या-क्या शामिल किया था उन्होंने? इंटेलिजेंस को शामिल किया था, व्यक्ति का अपना टेम्परामेंट है शामिल किया था, उसको कुछ हैबिट्स होती हैं यानी कि आदतें होती हैं उनको शामिल किया था। हर व्यक्ति के अंदर स्किल्स होते हैं यानी कि उनके खुद के कौशल होते हैं, उनको शामिल किया था। तो ये जो व्यक्तिगत गुण हैं, उन गुणों का विश्लेषण किस मनोवैज्ञानिक के द्वारा किया गया, वो मनोवैज्ञानिक हमारे आलपोर्ट हैं। नेक्स्ट आइए ग्यारह नंबर प्रश्न पे आते हैं। वॉटसन के द्वारा लिखित तथा वर्ष 1925 में प्रकाशित की गई पुस्तक कौन सी है? ये बिल्कुल फैक्चुअल क्वेश्चन है, इसको आपको याद करने की जरूरत है, इसमें समझाने जैसा कुछ भी नहीं है। वॉटसन आपको पता है कि व्यवहारवादी मनोवैज्ञानिक हैं, तो उनका जो प्रतिपादन है या उनके द्वारा लिखा गया जो पुस्तक है या उनकी कोई भी संकल्पनाएं होंगी वो बिहेवियर से ही रिलेटेड होंगी, व्यवहारवाद से ही रिलेटेड होंगी। इसका आंसर होगा व्यवहारवाद मनोविज्ञान। चलिए हम बारहवें नंबर प्रश्न पे आते हैं। बारहवां नंबर प्रश्न हमारा कहता है, शिक्षा मनोविज्ञान अध्यापकों की तैयारी की आधारशिला है। एक कथन है, शिक्षा मनोविज्ञान अध्यापकों की तैयारी की आधारशिला है। यह कथन किसका है? ठीक है, अगर हम इस कथन को देखें, इस कथन को समझने का प्रयास करें तो हमारे सामने बहुत सारे मनोवैज्ञानिकों का नाम आता है। सबसे पहले अगर हम लोग इस अपने प्रश्न के ऑप्शन में जाएं तो हमारे ऑप्शन में जो है वो तीन मनोवैज्ञानिक या चार मनोवैज्ञानिक जो भी हमारे पास ऑप्शंस में आ रहे हैं, एक बार हम देखते हैं पहले उनको कौन-कौन है। सबसे पहले स्किनर का नाम यहाँ पे आ रहा है, दूसरा वॉटसन का नाम हमारे पास आ रहा है, तीसरा वुडवर्थ का नाम हमारे पास आ रहा है और चौथा अगर हम लोग बात करें तो इनमें से कोई भी नहीं। अगर मैं बात करती हूँ वॉटसन की, तो वॉटसन ने क्या कहा था? वॉटसन ने व्यवहारों पे जो है वो चर्चा की थी। वुडवर्थ की अगर हम लोग बात करें तो वुडवर्थ का कथन था कि मनोविज्ञान ने सर्वप्रथम आत्मा का त्याग किया, उसके बाद मन और मस्तिष्क का त्याग किया, तत्पश्चात चेतना का त्याग करके उसने व्यवहारों की विधि को अपनाया। तो अगर हम लोग बात करें वुडवर्थ के लिए तो वुडवर्थ का ये कथन सर्वप्रिय रहा हुआ है और हमेशा से लोकप्रिय रहा हुआ है और इनमें से किसी का नहीं हम नहीं कह सकते हैं क्योंकि स्किनर का ये कथन हमारे पास है कि शिक्षा मनोविज्ञान अध्यापकों की तैयारी की आधारशिला होती है। चलिए हम अगले प्रश्न पे आते हैं। अगला प्रश्न है हमारा, तेरहवां प्रश्न, फ्रायड के अनुसार मन अर्थात माइंड की अवस्था है। फ्रायड ने जो है वो माइंड की कौन सी अवस्था को बताया है या अवस्थाओं को बताया है? पहला ऑप्शन है हमारे पास चेतनावस्था, दूसरा है अचेतनावस्था, तीसरा ऑप्शन है अर्ध चेतनावस्था और चौथा है इनमें से सभी। चलिए हम एक एक का विश्लेषण करते हैं। ये टॉपिक यानी कि इस प्रश्न की अगर मैं बात करूँ तो ये मैंने अपने क्लास में आपको अभी जो तीन क्लास हमारी पहले हुई हुई है इस प्रश्न उत्तर आ, मतलब क्लास के पहले, उसमें मैंने नहीं कराया है। इस वजह से मैं आपको ये अच्छे से थोड़ा सा समझा देना चाहती हूँ। सबसे पहला ऑप्शन है हमारा चेतनावस्था। चेतनावस्था क्या होता है? कॉन्शियसनेस, जिस समय पे आप चेतन होते हैं, ठीक है। अगर मैं इसकी बात करूँ तो फ्रायड ने जो है इसकी जो अवस्थाओं की बात की, अच्छा ये फ्रायड के अनुसार ये मन और माइंड की अवस्थाएँ ये हम किसमें पढ़ते हैं या किस रूप में पढ़ते हैं? जब हम मनोविज्ञान में आते हैं और मनोविज्ञान का अध्ययन करने लगते हैं तो मनोविज्ञान के अध्ययन की बहुत सारी विधियाँ बताई गई हैं। उन विधियों के अंदर एक विधि है मनोविश्लेषणात्मक विधि, ठीक है। प्रमुख विधियों के अंदर एक विधि है मनोविश्लेषणात्मक विधि। उस विधि का ये एक पार्ट है, उस विधि के अंतर्गत इस प्रश्न को हम लोग रख सकते हैं और इसको मानने वाले कौन हैं? फ्रायड हैं, इसलिए उनकी ये जो अवस्थाएँ हैं उनको हम पढ़ने का प्रयास कर रहे हैं। पहली अवस्था उन्होंने क्या किया था फ्रायड ने? फ्रायड ने जो है मन के कुछ भाग बताए, ठीक है, मन के भाग बताए और उसमें से ये जो अवस्थाएँ बताई गई हैं आपको तीन, ये अवस्थाएँ कितने भाग पे आती हैं ये बताया गया। तो सबसे पहले आपकी चेतना अवस्था यानी कि चेतन की अवस्था के बारे में बताया गया, कॉन्शियसनेस। तो चेतन की अवस्था को फ्रायड ने एक बटा दस भाग में बोला, बोला कि मन का ये एक बटा दस भाग होता है। अचेतन की अवस्था की अगर हम लोग बात करें, अचेतना अवस्था यानी कि अनकॉन्शियसनेस, ये मन का नौ बटा दस भाग होता है, ठीक है। चेतन क्या होता है आपका मन का एक बटा दस होता है, अचेतन नौ बटा दस होता है। अर्ध चेतन की जब हम लोग बात करते हैं, ठीक है, अर्ध चेतन यानी कि सब कॉन्शियसनेस, जब हम इनकी बात करते हैं तो चेतन यानी कि एक बटा दस से लेकर के अचेतन नौ बटा दस, इन दोनों के जो मध्य का हमारा मन का भाग होता है इसको हम क्या बोलते हैं? अर्ध चेतनावस्था यानी कि सब कॉन्शियसनेस। तो ये तीनों ही अवस्थाएँ फ्रायड के अनुसार मन की अवस्थाएँ हैं। तो हमारा ऑप्शन डी करेक्ट होगा, इनमें से सभी, ये तीनों के तीनों हमारे ऑप्शंस क्या होंगे?
सही होंगे। चलिए हम अगले प्रश्न पे आते हैं। अगला प्रश्न है हमारा, विलियम वुंट द्वारा लिपजिंग विश्वविद्यालय में मनोवैज्ञानिक प्रयोगशाला कब स्थापित की गई? ये भी बहुत ही फैक्चुअल क्वेश्चन है, फैक्ट के ऊपर जो है ये रखा गया है। इस प्रयोगशाला की हम लोग बात करें, चूंकि अगर हम लोग बात करते हैं कि प्रयोगात्मक मनो, देखिए इसी से एक प्रश्न जो है हमारे पास और आता है कि प्रयोगात्मक मनोविज्ञान का जनक किसे कहा जाता है, और उसमें विलियम वुंट का नाम जो है वो सर्वोपरि, सर्वोपरि क्या है, केवल उन्हीं का ही नाम है। ऑप्शंस भी एक बार हम देख लेते हैं, फिर हम आगे और डिस्कशन करते हैं। हमारे पास ऑप्शंस आए हैं 1879, अठारह सौ उन्यासी, 1869, अठारह सौ उनहत्तर, 1899, अठारह सौ निन्यानवे और लास्ट ऑप्शन है हमारा 1870 यानी कि 1870। तो ये बिल्कुल फैक्ट के क्वेश्चंस हैं, इनमें कुछ भी हम लोग इसको एनालाइज नहीं कर सकते हैं, इनका विश्लेषण नहीं कर सकते, इनको हमको याद ही करना पड़ेगा और इसका ऑप्शन जो है अपना ए करेक्ट होगा। अठारह सौ उन्यासी ईस्वी के अंदर विलियम वुंट के द्वारा लिपजिंग विश्वविद्यालय में मनोवैज्ञानिक प्रयोगशाला जो है वो स्थापित की गई थी। ठीक है, लिपजिंग विश्वविद्यालय अगर मैं बात करूं आज के समय में तो प्रेजेंट सिचुएशन में या प्रेजेंट टाइम में, आधुनिकतम समय में, वर्तमान समय में लिपजिंग विश्वविद्यालय को कार्ल मार्क्स विश्वविद्यालय के नाम से भी जाना जाता है। ठीक है, और विलियम वुंट हमारे प्रयोगात्मक मनोविज्ञान के जनक कहे जाते हैं। चलिए अगले प्रश्न पे हम आते हैं। कथन है, मनोविज्ञान मानव व्यवहार और मानव संबंधों का अध्ययन है। ध्यान से देखिए, मनोविज्ञान मानव व्यवहार और मानव संबंधों का अध्ययन है। ये कथन किसका है, यानी कि किसने इस कथन को दिया है? हम ऑप्शंस में आते हैं, मैकडूगल ने, वुडवर्थ ने, क्रो एंड क्रो ने और स्किनर ने। अगर हम लोग इस स्टेटमेंट का विश्लेषण करें, मानव व्यवहार, हमने जब मानव व्यवहार की बात की, जब भी हमने व्यवहार की बात की तो हमारे सामने जो है वो जो हमारा आधुनिकतम यानी कि व्यवहार का विज्ञान वाला जो काल है, चतुर्थ अवस्था वाली जो सिचुएशन है, उन उस टाइम के जो हमारे मनोवैज्ञानिक है वो सामने आते हैं। अब ये जो नाम हम देख रहे हैं ये सभी के सभी जो है वो व्यवहारवादी ही हैं। मैकडूगल की अगर मैं बात करूं तो मैकडूगल का ये कथन है नहीं। वुडवर्थ की अगर मैं बात करूं तो वुडवर्थ ने जो है अपने जितने भी शोध या अपने जितने भी स्टेटमेंट्स दिए हुए हैं उन स्टेटमेंट में कहीं भी उन्होंने संबंधों की बात नहीं की है। जब हम बात करते हैं स्किनर की, तो स्किनर भी ऑलरेडी इस स्किनर के भी जो प्रतिपादन है या जो उन्होंने हमें बताया है, जिन सिद्धांतों को उन्होंने फॉलो किया है, उन्होंने ये कहा है कि जो व्यक्ति के अंदर जो उनका एक्साइटमेंट होता है या कुछ जानने की क्षमता होती है, उनका व्यवहार उनसे प्रभावित होता है। तो इस तरीके की बातें की हैं। अगेन मानव संबंधों का अध्ययन उन्होंने नहीं किया है। तो लास्ट में हमारे पास बचते हैं क्रो एंड क्रो। इन्होंने हमेशा से संबंधों की बात की है, जो मानवीय संबंध होते हैं, यानी कि व्यवहार तो है ही, एक व्यक्ति का दूसरे व्यक्ति के साथ व्यवहार होना चाहिए, व्यवहार देखा जा सकता है, व्यवहारवादी जितने भी हमारे मनोवैज्ञानिक हैं सभी इस चीज को समझाते हैं, लेकिन जो व्यवहार है उसका संबंध मानवों से किस तरीके से है, जो इसका अध्ययन करता है इस पर्टिकुलर टर्म को या इस पर्टिकुलर क्या बोलते हैं व्यवस्था को जो मानने वाले हमारे मनोवैज्ञानिक हैं वो कौन है? क्रो एंड क्रो। ठीक है, इसलिए मनोविज्ञान मानव व्यवहार का और मानव संबंधों का अध्ययन है। ये कथन जो जिन्होंने प्रतिपादित किया है वो हैं क्रो एंड क्रो। ये हमारे पंद्रह प्रश्न थे जो शिक्षा मनोविज्ञान या फिर आपके बाल मनोविज्ञान से संबंधित हैं। और बिल्कुल फर्स्ट अगर हम लोग टॉपिक की बात करें, प्रथम जो हमारा यूनिट है मनोविज्ञान का, फर्स्ट जो मनोविज्ञान है क्या बेसिकली और कहाँ से आया और कैसे जाना जाता है, उसकी श्रृंखला में हम ये पेपर सॉल्व करने का प्रयास कर रहे हैं। और श्रृंखला का ये पहला प्रश्न पत्र है। इस प्रश्न पत्र को मैं Dr. Kiran Singh आपके बीच में रह करके मैंने इसको सॉल्व कराया। ये प्रश्न पत्र आपको कैसा लगा और किस तरीके से आप इसको और कर सकते हैं, जैसा कि मैंने आपको स्ट्रेटजी बताई कि हर एक क्वेश्चन के एक-एक ऑप्शन से, यानी कि चार ऑप्शन आपके पास दिए गए हैं, आप अगर चाहें तो एक-एक ऑप्शन से भी प्रश्न तैयार करके अपनी तैयारी को बहुत अच्छी दिशा दे सकते हैं। तो आप तैयारी कीजिए, इन प्रश्नों को आप सॉल्व कीजिए। आगे की क्लासेस फिर आपके पास आएंगी। और आप आपने अगर चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को आप ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए, बेल आइकन आप दबा करके रखिए, प्रेस कर कीजिए, ताकि जैसे ही कोई वीडियो आता है उसका नोटिफिकेशन आपको मिले और समय रहते आप अपने अध्ययन को बहुत ही अच्छे से कारगर बना सके। सो मैं धन्यवाद देती हूँ, thank you कहती हूँ सभी स्टूडेंट्स का जो हमारी इस क्लास में अभी इस समय शामिल रहे और जिन्होंने अभी हमारे पंद्रह प्रश्न जो हमने मनोविज्ञान से सॉल्व किए उनको सॉल्व किया। आपको अगर किसी भी तरीके की कोई प्रॉब्लम होती है, किसी भी तरीके से आप कुछ कांटेक्ट बना करके रखना चाहते हैं, कुछ पूछना चाहते हैं, कुछ कहना चाहते हैं, तो या तो आप चाहें तो यहाँ यूट्यूब पे ही वीडियो देखने के पश्चात आप यहाँ कमेंट बॉक्स से मुझसे सीधे-सीधे बात कर सकते हैं, नहीं तो आप मुझे कॉल कर सकते हैं या फिर व्हाट्सएप कर सकते हैं।
नंबर मैं आपको बता देती हूँ, आप नोट डाउन कर लीजिए, अपने मोबाइल में इसको सेव कर लीजिए। नंबर है एट डबल ज़ीरो डबल थ्री, मैं आपको रिपीट करती हूँ, eight double zero double three one eight zero three zero. ये मेरा नंबर है। आप इस पे चाहें तो व्हाट्सअप मैसेज कर सकते हैं, आप चाहें तो इस पे कॉल कर सकते हैं, और अगर आप चाहें तो आपकी कोई भी शंका जो भी है, आपको इस प्रश्न पत्र से रिलेटेड कोई भी समस्या परेशानी कुछ भी है, आप चाहें तो आप यूट्यूब के इस वीडियो के नीचे भी कमेंट बॉक्स में अपना कमेंट करके अपनी प्रतिक्रिया जाहिर कर सकते हैं। So thank you so much, आप लोग हमारे साथ बने रहें। आप आगे और भी इसी तरीके से वीडियोस देखते रहिए। ये सारे वीडियोस आपके लिए बहुत हेल्पफुल हैं और आपके उपयोगार्थ हैं, तो इसलिए आप इनको देखते रहिए, खूब एंजॉय कीजिए। और हमेशा की तरह मैं आपको यही कहूँगी कि मस्त रहिए, स्वस्थ रहिए और ज़बरदस्त रहिए। Bye bye.